चेहिंद दोस्तों, मेरा नाम दीक्षा है और आप सभी का मेरे चैनल Learn and Flourish पे हार्दिक स्वागत है दोस्तों कभी-कभी ऐसा होता है कि बहुत सारी वो gaps, बहुत सारे abbreviation, trending होते हैं लेकिन हमें उनका मतलब नहीं पता होता तो आज मैं ऐसे ही high profile case से चुड़े एक abbreviation के बारे में चर्चा करने जा रही हूँ ED, ED का full form है Enforcement Garrick Greg, इसको हिंदी में प्रवर्तन निदेशाले भी कहते हैं यह भारत सरकार के वित्मंत्राले के राजस्व विभाग के अंतरगत एक वित्तिय जाच एजंसी है और इस एजंसी का जो मुख्याले है, head quarter है, वो न्यू गैली में है इसके पांच शेत्रिय कार्याले भी हैं जो की निन्न शहरों में हैं मुंबई, चिन्नई, चेंगेगर, कोलकाता तथा दिल्ली इस एजंसी के जो प्रमुक होते हैं, उनको प्रवत्दन निदेशक कहते हैं अगर मैं इस एजंसी की स्थापना की बात करूँ तो इस एजंसी को एक मई 1956 में फॉर्म किया गया था और एक ये गॉर्मेंट एजंसी है, लेकिन इसका समिधान में जिक्र नहीं है समिधान में इसका जिक्र नहीं है और इस एजंसी के अगर मैं कारी की बात करूँ तो ये एजंसी भारत में आई से अधिक संपत्ती की जाच विदेशी संपत्ती मामला कथा मनी लॉंकरिंग जैसे मामले को देखती है तो अगर आपको ये ट्रेंटिंग अब्रिवेशन समाझ आ गई हो और मेरी इंफोमेशन अच्छी लगयो तो प्लीज लाइक करें वीडियो को शेर करें सबस्क्राइब करें शेहिंद